यह पैनल आपको सिर्फ सिर्फ 10,945 रुपए यानि कि 11,000 रुपए में आपको यह सोलर पैनल मिल जाता है हेलो दोस्तो टैक में वाड़ी यूटूब चैनल में आपका बहुत बूस्वागत है दोस्तो आज के वीडियो में आप जानने वाले हैं बाइफीशल सोलर पैनल के बारे में बाइफीशल सोलर पैनल क्या होता है कैसे बनता है कैसे कायरी करता है किमत क्या है और कहां से खरिदना है वह सब कुछ बात करने वाले हैं तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि बाइफीशल सोलर पैनल होता क्या है आप सामाईनी सोलर पै वीडियो है जिसमें बाइफिशल सोलर पैवन के बारे में एडविस्ट जानकर यह आपको मिलने वाली किम्मत के साथ तो एक थोड़ा सा भी आप जिन ना करें पूरा कप पूरा इस वीडियो को आपको देखना है सबसे पहले बात करते हैं कि बाइफिशल सोलर पैनल होता क्य है दोस्तों जैसा कि आप दोनों से चाहिना संनल है यानि की बनता है बात करते हैं कि जो सामाईने solar panel होते हैं, उसमें solar cell को बिचा कर उसके नीचे white color की एक shit लगा दी जाती है यहाँ पर bifacial में front side में glass लगा दिया जता है, बीच में यहाँ पर silicon के cell और back side में भी glass लगा दिया जता है bifacial solar panel काम कैसे करता है, दोस्तों, जैसा कि आप देखते हैं, सामाईने solar panel होते हैं, उसमें क्या होता है, कि जो sunlight आती है, वो front side है, वो observe कर लेता है और front side से ही beasley बनती है, लेकिन यहाँ पर bifacial solar panel में उपर से जो sunlight आ रही है, वो front side से observe करता है और जो जमीन पर गिरने वाली जो sunlight है, उसको reflect करके back side से भी beasley बनता है, अब बात करते हैं कि क्या यह bifacial solar panel, front side से और back side से दोनों तरफ से 100% beasley generate करता है क्या, नहीं दोस्तों, आप वेसे तो पता ही लगा सकते हैं कि यह front side से कितना generate कर रहा है, और back side से कितना generate कर रहा है, हाँ, लेकिन एक यानि कि averageन, यानि कि यह front side से जैसे यह वारे company का जो bifacial solar panel है, 400 watt का solar panel से है, तो back side से up to 30% कोई सा भी bifacial हो, up to 30% beasley ही generate करता है, यानि कि यह 400 watt का solar panel है, वो कुल मिला के 520 watt तक का beasley generate करता है, लेकिन यहाँ पर भी conditions रहती है कि आप कहां पर इस्टोल कर र रखे हैं, वो अलग-अलग 15%, 20%, 25% और 30% तक आप इससे ज्यादा बिजली ले सकते हैं, अब यहाँ पर condition क्या रहती है, जैसे आपने अपनी छत पर solar panel को install किया है, निचे की side में अगर white coating कर रखिये, तो यह बिजली ज्यादा generate करेगा, लाकिन नॉर्मल जो छत हैं, वहाँ पर आप लगा रहे हैं, ति यह लगबग 10-15% ही back side से बिजली जनरेट करता है, यह जो solar panel है, वो वारी company का है, और यह भारत के manufacturing company है, और यह company 3W से लेकर 520W तक के solar panel बनाती है, जो अलग-अलग types के solar panel है, जिसमें polycrystalline है, monocrystalline है, hub cut है, bifacial है, और flexible solar panel भी यह बनाती है, अब बात कर लेते हैं, अपन यहाँ पर जो सबसे पिलम में, यहाँ पर back side के बात करूँगा, अब यहाँ पर solar panel के size के बात करते हैं, ति इसकी जो लंबाई है, वो 2029 mm है, और चोड़ाई है, 1007 mm, और थिकने यानि कि जो frame की थिकने से वो 40 mm है, और यहाँ पर जो solar cell है, वो total मिला कर 144 cell बनते हैं, सबसे बढ़िया बात, यानि कि यह दो भाग में बना हुआ है, तो एक भाग में अगर चाया आ जाती है, तो भी दूसरा भाग completely work करता है, और यह सभी climate में better performance देता है, और इसकी efficiency की बात करते हैं, तो 18 से 20% तक इसकी efficiency देखने को मिल जाती है, यहाँ की बात करें, तो 25.5 kg इसका वजन है, यहाँ पर अगर फ्रंट ग्लास की बात करते हैं, तो यह जो ग्लास है, वो 3.2 mm का लो आईरन वा आर कोटिंग के साथ टेंपर ग्लास से बना हुआ है, यहाँ पर सेंटर में देखते हैं, आपको तेन जंसन बोक्स मिल जाते हैं, वैस जाती है, दोनों तरफ और MC4 कनेक्टर भी साथ में लगे हुए हैं, यानि कि सीधा प्लग और यह जो जंक्सन बोक्स से IP68 वेदर प्रूप है, यानि कि बारिश में भी यहाँ पर कहीं पर भी पानी गुसने वाला नहीं है, यहाँ पर पैनल के बैक साइड में सेंटर में ट देख सकते हैं, अब अगर अपन बात कर लेते हैं, यहाँ पर फ्रेम पर आपको 6 इदर और 6 इदर, यानि कि 12 माउंटिंग हॉल मिल जाते हैं, यानि कि आप कहीं पर भी किसी भी स्ट्रक्चर पर आसानी से इसे माउंड कर सकते हैं, और यह जो सोलर पैनल है, संडलाइट को जादा से जादा अब्जर्व करता है, और सभी तरह की क्लाइमेट, यानि कि सर्दी, गर्मी, बरसाद, बादल, कैसा भी क्लाइमेट हो, यह अच्छी प्रपोमेंस देता है, इस सोलर पैनल पर कमपनी 25 साल के आपको वरंटी देती है, आप खुश हो जाते हैं कि हमारे साथ 25 साल तक कमपनी है, लेकिन इसमें भी TNC होती हैनि कि इस्टार लगाऊ हो हता है, जो 10 साल तक है, वहाँ पर 90 से 91% तक एफिशेंसी रहती है, और 10 से 25 साल तक 95 साल तक 80% ही परफोमेंस रहती है इसमें, ये इसमें के इसमें कंडिशेन सोती है, अगर 80% और 90% से उस समय में अगर कम हो जाती है तो आपको warranty claim मिलती है और साथ में ही दस साल तक इसमें manufacturing warranty भी देखने को मिल जाती है अब बात करते हैं किम्मत की यानि कि वैसे तो आप मार्केट में देखेंगे कि अलग-अलग किम्मत में बाइफिशल मिलेगा लेकिन यहां पर जो highest किम्मत निकल के आई है मैंने यानि कि पूरी मार्केट रिसर्च कर ली है 20 रुपए प्रतिव वाट के इसाब से highest किम्मत निकल के आई है और वैसे भी एक solar panel कौन खरीदेगा यहां पर अगर आप quantity में solar panel खरिदते हैं तो यह पैनल आपको सिर्फ सिर्फ 10,945 रुपए यानि कि 11,000 रुपए में आपको यह solar panel मिल जाता है लेकिन कंडिशन्स यह है यहां पर कि quantity में आपको solar panel खरिदना पड़ता है अब बात आती है यहां पर खरिदना कहां से हैं दोस्तो वारी कंपनी की जो official website है वहां से भी आप खरे सकते हैं अब भी लगबग सैम प्राइज में मिलते हैं दोस्तो बारी अब आपकी है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है लाइक करना है अगर आपके कोई भी सवाल हो सुजा हो आप कमेंट बॉक्स में जाके हमें बताए अगर चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें साथ में घंडी के निशान जरू दबाएं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए जै बारत जै राजिस्तान वन दे मात्रम